कहते हैं उम्मीद पे दुनिया कायम है लेकिन आप दुनिया से उम्मीद कभी मत रखना यहाँ कोई नहीं आएगा आपके सपनों को सच करने के लिए लेकिन अगर आपको दुनिया कामियाब होता हो देखेगी तो आपको गिराने की कोशिश जरूर करेगी दोस्तों कुछ ऐसी है हमारी दुनिया की सच्चाई इस दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग आपको देखकर सिर्फ आपको गिराने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये उनका पसंदिता काम है लेकिन ये आपके ओपर डिपैंड करता है कि आप गिर कर फिर से उठते हैं या फिर गिरे रहते हैं ये दुनिया पर कभी भी भरोसा मत रखना आपको आपका रास्ता खुदी बनाना पड़ेगा ये दुनिया तो सिर्फ आपको उल जाएगी किसी ने इस बीड से हटकर कुछ कोशिश की तो लोग उन्हों का मजाग उड़ाते हैं अरुनामी सिमा जिनका एक पैर कटा हुआ था और एक पैर में रॉड थी और उन्हों की स्पाइनल कॉर्ड में भी रॉड थी उन्होंने कहा कि मैं माउंट एवरेश्ट को पत्य हासिल करूंगी तो लोग उन्हों का मजाग उड़ाने लगे लेकिन उन्होंने माउंट एवरेश्ट पे पत्य हासिल की दर्शर्ट मांजी ने कहा ये इस पहाड को मैं रफ्ता बना दूँगा तब भी लोग उनों का मजाग उड़ाने लगे और जो की एक असंभाव काम था वो उनोंने संभाव करके दिखा दिया उनों को बाइट साल लगे उस पहाड को काटने में लेकिन उस पहाड में से उनोंने रास्ता निकाल दिया अली बाबा अली बाबा का नाम तो आपने सुना ही होगा उसके फाउंडर है जैक नाका उनोंका तो अन्लिमिटेग टाइम मजाग उड़ाया गया लेकिन तब भी वो नहीं माने उनोंने लोगों की नहीं सुनी और वो अपने इरादों पर पक्के रहे और आज उनोंने सक्सस पाली तो सपने अगर दे रहे हैं तो पूरा भी तुझे ही करना पड़ेगा जब तू अपने सपनों को पूरा करेगा तो दुनिया तुझे जरूर गिराएगी और जब ये दुनिया गिराने लगे तो समझ जाना तू सई ट्रैक पर है जब ये दुनिया तुझे गिराए और तू आशफल हो तो हार मत मानना क्योंकि शेड जब एक कदम पीछे लेता है तो इसका मतलब है कि वो बड़ी छलांग मारने वाला है उन लोगों की परवा कभी मत करना जिनकी जिन्दगी सिर्फ लोगों की बुराईयां करने में ही निकल जाती है तो दोस्तों आपको भी ये दुनिया ऐसे ही लगती है तो फैला दो इस वीडियो को अपनी दुनिया में और अपने विचार कमेंट करके जरूर बताएं टेक्निकल साइनिंग आउट